बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे aloo pori, जो कि बहुत ही मज़े की बनती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पूरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो कप आटा, दो कप मैश पोटैटो। मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए और उसको उबाल के मैश कर लिया। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम masala powder, half teaspoon black pepper powder, one teaspoon ज़ीरा पाउडर, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, वन टेबल स्पून लाल मिर्चों का पाउडर, टू टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो चम्मच बेसन और नमक हस्ब ज़रूरत। तो सबसे पहले हम आटा लेंगे और उसमें सारे मसाले और बेसन डाल देंगे। बेसन डालने के बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो हम यहाँ पे इसको इस तरह मिला लेते हैं। मसाले मिक्स करने के बाद अब इसमें हम आलू डाल देंगे और आलू को हाथ से या इस तरह स्पैचुला की मदद से हम इसके साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे मसालों और आटे के साथ। तो जब आलू मसालों के साथ मिक्स हो जाए तब हम इसको हाथ से आटे की तरह गूंद लेंगे, जिस तरह हम आटा गूंदते हैं। इस रेसिपी में हमने पानी का इस्तेमाल नहीं करना। अगर आपको ज़रूरत महसूस हुई तो आप दो तीन चम्मच डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे पानी यूज़ नहीं किया। तो इस तरह से हम आटे की तरह इसको गूंद लेंगे। आटा हमारा परफेक्टली गूंद चुका है। तो अब हम आटे का पेड़ा सा बना के इसको कवर करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट करने के लिए। पंद्रह बीस मिनट के बाद हम इसकी छोटी छोटी इस तरह से लोइयाँ बना लेंगे जितनी हमने बनानी है। जितना हमने पूरियों का साइज़ रखना है उस साइज़ की हम इस तरह से लोइयाँ बनाएंगे और साइड पे रखते जाएंगे। सारे बनाने के बाद इस तरह से हम इसको फिर से रख देंगे पाँच दस मिनट के लिए। इससे पूरियाँ जो है वो बहुत आसानी से बेल जाएगी। हल्का सा ऑयल लगा के इसको हम इस तरह से चिपटा कर लेंगे और इसको बेलना स्टार्ट कर देंगे। तो बेलन से हम इसको बेल लेंगे। पूरी को हमने दरमियाना बेलना है, ना बहुत ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। तो हम सारी पूरियाँ बेल के इस तरह से रख लेंगे तैयार, ताकि हमें इसको तलने में आसानी हो।
तो यहाँ पे पूरियाँ हमारी तैयार हैं। अब इसको हम फ्राई करेंगे। ऑयल चेक करने के लिए हमने इसमें छोटा सा इस तरह पीस डाल दिया है। यहाँ पे ऑयल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए, क्योंकि ठंडे ऑयल में पूरियाँ जो है वो फूलेगी नहीं। तो पूरी को डालने के बाद इस तरह से आप उसको प्रेस करते जाए, ऊपर से हल्का हल्का सा दबाते जाए। इस तरह से जब आप इसको प्रेस करेंगे तो ये फूलना शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से ये फूल जाएगी पूरी। अब इसकी साइड चेंज कर ले। इस पूरी को तलने में बमुश्किल एक दो मिनट ही लगते हैं। तो ये यहाँ पे फ्राई हो चुकी है, अब इसको हम निकाल लेंगे। और इसी तरह हम बाकी की पूरियों को भी तल लेंगे। तो पूरियाँ हमारी रेडी हो गई है, जो कि बहुत ही मज़े की बनी है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। खुश रहे और खुशियाँ बांटते रहे। दुआओं में याद रखें। नेक्स्ट टाइम के लिए अल्लाह पामान।